तो नवरात्री के रौनक इन दुनों राची में पूरे जोर पर है, जगजग़ पूजा पंडाल बन रहे हैं, इन सब के बीच, राजधानी राची के हीनू बांगला मंडप में बंगाली समाज पूरे रितिरवास से पूजा आरचना करता देखा, भक्त ठाक के धुन में ली पर किया जाता है, कारी के रहां पर जूटे हुए हैं, यहां पर लोग को के लिए भगे रुख से भोक निर्मान किया जा रहा है, हमारे साथ भी मौजूद है, तुसार दास सर, आपका स्वागत है रफ्तार मीडिया में, इस बार क्या कुछ खास दिया रही है, बंगला की तरफ में हिनुपुजा को मिटी के तरफ से भूग का आजयन हो था, सब्तमी, आस्तमी, नाउमी के कल हुआ था करिक खाली हजार का तोक्री का डिस्टीबिशन किये हैं, सब्तेमी का रोज जो है हम लोग 900 का किये ते इस बर हम लोग 1200 का करीप टार्गेट रखें भोग डिस्टिविशन का तो इस अधार पर हम लोग काम करते हैं और अज फंक्शन भी है हम लोग जम्चिपूर का तरब से आ रहे हैं तुछ अधार हम जानेंगे यहां के सचीव से जो नवमी का पूजा यह बंक्समुदा के लिए कितना खास महत्वा रखता है ऐसा है कि यह नवमी का पूजा जो हम लोग का बंगाली समाज का एक बहुत मतपून दिन है इस दिन मा का अराधना के साथ था थि मा का जो हवन मा के सामने जो हमन का जो ग्लत बाता बरण है उसको क्लियर करने के लिए मापा जो आषिर्वाद सबको मिले सबको सामान रूप के मिले इसका यह होता है नवरात का जो अंतम दिन जो होता है उसको और देखा किस प्रकार सा एनका कि कहना और ऑडब ढ़ब आयोजन हुए है terus महां प्रूची दरूहेंगें महुता है फृष्व के बाद पाए यह बहुत ही अच्छा लग रहा है। महां के व्हीं हुचा जर्सान करनें है बहुत ही अच्छा लग रहा था है। आपने देखा दुजाने के नहीं कहना है कि वो रफ्टार को और अच्छा लाइक रहा है कि मा का पूजा है कि भवेर रूप आया है रफ्टार विडिया से कैमेरमैन दुकेश के साथ मैं सारव बैं राची